नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज बात करने जा रहे हैं स्वास्थ्य कार्ड के बारे में, जिसे हम सब आयुष्मान कार्ड के नाम से जानते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भारत से हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एवं लाइक करके कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में। ये वीडियो में आपको अंत तक बने रहना, बहुत जानकारी वाला वीडियो है। इस कार्ड को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने तेईस सितंबर दो हज़ार अठारह को पूरे भारत में लागू किया गया था। इसे आयुष्मान भारत योजना या प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी कहा जाता है। दो हज़ार अठारह के बजट सत्र में स्वर्गीय अरुण जेटली जी वित्त मंत्री ने इस योजना की घोषणा की थी। इस योजना का उद्देश्य आर्थिक रूप से कमज़ोर लोगों को स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराना है। इसमें पाँच लाख रुपए तक का ही फ्री इलाज आप किसी भी सरकारी या प्राइवेट अस्पताल से करवा सकते हैं। इस योजना के अंतर्गत देश के करीब पचास करोड़ लोगों को इस योजना के अंतर्गत हर साल पाँच लाख रुपए तक का फ्री इलाज की सुविधा दी जाएगी। इस कार्ड से आप किसी भी तरह की दवाई या डॉक्टर का खर्च या कोई भी ऑपरेशन का जो खर्च है पाँच लाख तक के अंदर का आप करवा सकते हैं किसी भी अस्पताल से। अस्पताल के सारे खर्च कैशलेस होते हैं, आपको अपनी जेब से एक भी रुपये देने की ज़रूरत नहीं है। अस्पताल में भर्ती होने के तीन दिन से पहले और अस्पताल से डिस्चार्ज होने के पंद्रह दिन तक जो भी खर्च होता है या दवाइयाँ लगती है, सब कुछ फ्री रहता है। अगर एक परिवार में एक या दो या फिर पाँच या छः जो भी सदस्य हैं, सबको मिलाकर पाँच लाख रुपए के अंदर, पाँच लाख से ऊपर का खर्चा नहीं होना चाहिए। इस योजना में आप फ़ायदा उठा सकते हैं। इस योजना के तहत सरकार ने पहले से एक सूची तैयार कर दी है, मतलब जो भी इस योजना के पात्र हैं उनको लेकर सरकार एक सूची तैयार करती है। उसमें उनकी सभी की जानकारी होती है, उनका डाटा रहता है जिनको इस योजना का लाभ दिया जाना है। इस सूची में आपको अपना नाम देखना है। अगर आपका नाम इस सूची में होगा तो आपका आयुष्मान कार्ड आराम से बन जाएगा, नहीं तो फिर आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। फिर किसी एम पी ऑनलाइन या अपने मोबाइल या फिर किसी लैपटॉप कंप्यूटर पर साइट को ओपन करके आप अपनी जानकारी डालकर मोबाइल नंबर पर आपको ओ टी पी मिलता है। आप घर बैठकर भी ये काम कर सकते हैं। इसमें आपको मोबाइल रजिस्टर्ड नंबर देना पड़ता है, उसको ओ टी पी मिलता है, वो वेरीफाई करता है। आधार से लिंक करके आपको पंद्रह से तीस दिन के अंदर यह डिजिटल कार्ड जो health card है आपको पोस्ट ऑफिस के जरिए या फिर घर पर मिल जाएगा, या फिर आप चाहे तो इसे एम पी ऑनलाइन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। आपको मोदी सरकार की योजना कैसी लगी कमेंट करके आप इस वीडियो में अपनी राय देना ना भूलें।